गुड मॉर्निंग एवरिवन तो अभी हो रहे हैं सुबर के चार और हम सब रेडी हो गए हैं और अभी हम निकल रहे हैं घर से जा रहे हैं वापस से तो चलिए मैं आपको अब घाट पे मिलती हुआ काइब कि सुगाइब हमेशा की तरह हम आज भी लेट होगे हमने अलाम भी लगाया था बट वो इस नहीं दिया मतलब पता ही नहीं चला कि कब वो बजा और कब क्या हुआ फिर हम अमेशा की तरह लेट हो गया थे तीन बज़े का हमने अलाम लगाया था लेकिन हम उठे कुछ चार बज़े फिर फ्रेश हुए फिर रेडी हुए और घर से निकलते निकलते हमको हो गया था कुछ फाइफ टैन ऐसा कुछ तो आप लोग देख सकते हो पूरा रास्ता सुनसान है और इतनी फ्रेश हवा आती है सुबह सुबह इतना अच्छा लगता है बहुत ही मज़ाया तो हम घाट पर पहुच गए हैं और जो मतलब शाम में जो भीड़ थी ना उसके मुकाबले मतलब अभी जो मॉर्निंग में था वो कम था क्योंकि शायद शाम के टाइम सभी अपने फैमिली मेंबर सब लोग आते हैं तो जादा भीड़ हो जाती है और मॉर्निंग के अरक के टाइम जादा लोग उठ नहीं पाते हैं बहुत कम आते हैं इसलिए इतनी भीड़ नहीं थी कमी थी बट फिर भी था तो बहुत ही इंजॉय किया हमने आप लोग पूरा व्लॉग देखिए और इंजॉय करिए औ और वीडियो को स्किप मत करना वरना आप कुछ पार्ट मिस कर दोगे तो यह मेरा था मॉर्निंग का आउटफिट और चॉरा नहीं हो पॉरा हुआए और प्रॉरा नहीं हो पॉरा गग्या करी ए मॉर्रा नहीं है कर दो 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 कैट मार् कि टो कर दो दो कि अदा Everyone कर दो कर दो कर quién तो कर दो कि आदा हूए सकतार भंप का दो कर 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 दो कि अच्छी आप देख सकते वह पीछे मेरी मौसी बैट यह और कैसे खा रही है एक्छी आपको लेट इसलिए हुआ क्योंकि कि अम भजिया बना रहेते घर पे क्योंकि ममी लोग फास रखते हैं तो घर पे आके कुछ खाए तो ममी ऐसा रहता है ममी का कि हर बार ममी कुछ घर से बना कर लेकर आती है और वहां पर थोड़ा बहुत खाते हैं पानी पीते उसके बाद घर के लिए निकलते हैं तो वही मौस और यह आप देख सकते हो पूरा खाली हो चुका है वरना यहां पर इतनी जादा बेड़ थी कि क्या ही बोने है पुनम अब कब मिलेंगे कहा है कब नेक्स वीडियो के हां तो चलो आप तो फ्रेंस आप लोग देख सकते हो वह गार्डन पूरा क्लीन होगा और वह जो ऐसा अब क्लीन होगा और अब हम निकल गए अपने घर के लिए बाइकरों, मुशी, बाइकरों तो गाइज हम पहुच गए घर और ये व्लॉग में यही एंड करती हूँ मैं मिलती हूँ आप से नेक्स लॉग में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए खुश रहिए एंड बाइ